Now students example number 11.9 an electric bulb of 60 watt. तो ये एक इलेक्ट्रिक बल्ब है और इसकी पावर बच्चों दे के रखा हुआ आपको कितना, 60 वॉट। ठीक, अब सुनिए मेरी बात ध्यान से, 60 वॉट। सबसे पहले कभी भी अगर आपको कोई बल्ब वगैरह कुछ भी दिया और अगर आपको इलेक्ट्रिकल एनर्जी निकालनी हो तो किलो वाट आवर में निकालते हैं, मतलब पावर को आप किलो वाट में चेंज कर लो पहले तो। तो वॉट में दिया है तो किलो वाट में करने के लिए क्या करेंगे, थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। ठीक, तो ये आ जाएगा किसमें, किलो वाट में। ठीक, ये जीरो से जीरो कट गया, अभी आप इसको ऐसे ही रहने दो, six upon hundred kilo watt ऐसे ही रहने दो, अभी इसको सॉल्व मत करो। ठीक, पावर आ गई इतनी, और टाइम कितना दिया हुआ है पढ़िए, कह रहा है कि is use six hour per day, एक दिन में छह घंटे के लिए यूज होता है। Calculate the units of energy consume in one day by the bulb. एक दिन में बल्ब कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम करेगा ये आपको निकालना है। तो आपको पता है पावर का फॉर्मूला क्या होता है, electrical energy consume divided by time, E by T. तो ई की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, E is equals to P into T. So P into T, जिनको नहीं पता है सुन लो, P is equals to energy consume by time, E by T. तो ई की वैल्यू क्या होगी, P into T, E is equals to P into T, E. E क्या है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम है, ये निकालना है आपको। पावर को हमेशा किस में रखेंगे हम, किलो वाट में, यस। तो पावर कितनी है किलो वाट में, six upon hundred kilo watt into में टाइम, टाइम को हमेशा आर में रखना है, सिक्स आवर पर डे। तो टाइम सिक्स आवर दिया हुआ है तो टाइम रखेंगे सिक्स आवर। ठीक है, तो यहां से अगर आप सॉल्व करोगे सिक्स सिक्स कितना होता है, थर्टी सिक्स अपॉन में क्या है हंड्रेड, और kilo watt into R, kilo watt R हो गया। ठीक, अब थर्टी सिक्स अपॉन हंड्रेड कितना आएगा, zero point three six. So electrical energy consume कितना हो गया, zero point three six kilo watt hour. Okay students, ये आपका आंसर है और इसी को हम ऐसे लिख सकते हैं, electrical energy consume is equal to zero point three six kilo watt hour का मतलब होता है यूनिट्स, ऐसे भी आप इसको लिख सकते हो। दोनों आंसर आप लिख देना। मैंने आपको इसके पहले के वीडियोस में बताया हुआ है कि वन किलो वाट आवर का ही क्या मतलब होता है, वन यूनिट, और वन किलो वाट आवर में जूल्स में कितनी एनर्जी होती है, three point six into ten the power six joules. ठीक, इन्होंने हमसे जूल्स में एनर्जी नहीं पूछी हुई है इस क्वेश्चन में, अगर पूछते ये लोग तो हम 0.36 को मल्टीप्लाई करते किससे, three point six into ten the power six joule से, और आंसर निकाल लेते हैं। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, ये वीडियो अगर आप यूट्यूब पे डायरेक्ट देख रहे हैं तो आप हमारा ये वाला टॉपिक एनसीईआरटी का पढ़ लीजिए जाके, commercial unit of energy. Okay students, तो आपको इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, नोट कर लीजिए।